नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Motorcraze में। और आज हम बात करने वाले हैं ऑल न्यू Hyundai Creta के बारे में। क्रेटा का अभी जो मॉडल देख रही है ये इसका एस एक्स मॉडल है, सेकंड टॉप मॉडल, जिसके लिए काफ़ी ज़्यादा डिमांड आई थी कि एस एक्स के बारे में बताइए। तो अभी बात करते हैं एस एक्स मॉडल के बारे में, क्या कुछ फीचर्स इसके अंदर ऑफर किए गए। तो सबसे पहले की से शुरुआत करते हैं। कुछ ऐसी की आपको जो है एस एक्स के अंदर यहाँ पर देखने को मिलती है। टॉप मॉडल में भी सेम यही की आती है। आपको इसमें स्मार्ट की यहाँ पर दी गई है, चार बटन आते हैं की के अंदर, लॉक अनलॉक के बटन से, और ये होल्ड का बटन है जिससे अगर आप दबा के रखेंगे तो गाड़ी का इंजन जो है स्टार्ट हो जाएगा। और नीचे पीछे का टेलगेट खोलने का भी आपको बटन यहाँ पर जो है देखने को मिलता है। बाकी ओवरऑल प्रीमियम डिज़ाइन में ये की आती है। लुक्स आप देख सकते हैं एस एक्स मॉडल के, काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और मॉडर्न ये एस लगती है। एस एक्स मॉडल के अंदर आपको टोटल तीन इंजन्स के ऑप्शन मिलते हैं, 1.5 पेट्रोल, 1.5 डीजल और 1.4 टर्बो पेट्रोल का भी आपको एस एक्स के अंदर ऑप्शन मिलता है। Manual transmission, I V T transmission और डी सी टी ट्रांसमिशन, ऐसे तीनों ही ऑप्शन आपको इस मॉडल के अंदर यहाँ पर देखने को मिलेंगे। बाकी ग्रिल आप देख सकते हैं, आपको इसमें क्रोम और ग्रे फिनिश के अंदर पूरी यहाँ पर ग्रिल का डिज़ाइन देखने को मिलता है। ट्रियो बीम में इसमें एच I D में लाइट्स यहाँ पर दी गई है। डी आर एल्स आप देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा शानदार ये रोड प्रेजेंस ऑफर करते हैं। नीचे आएंगे तो फॉग लैम्प्स है और टर्न इंडिकेटर जो है आपको ये यहाँ पर मिलते हैं। और नीचे भी आपको पूरी यहाँ पर स्किड प्लेट दी गई है, जिससे कि एक मस्कुलर लुक आता है सामने की तरफ से देखने पर इस एस यू वी को। बाकी व्हील्स अगर आप देखेंगे ना तो आपको इसमें सिल्वर फिनिश के अंदर अलॉय व्हील्स यहाँ पर दिए गए हैं। इसका ऊपर के वेरिएंट में डायमंड कट में आते हैं, लेकिन अभी ये सेकंड टॉप मॉडल है तो इसमें आपको सिल्वर फिनिश के अंदर मिलते हैं। टायर साइज़ की अगर हम बात करें तो two one five sixty R seventeen inches के आपको इसमें अलॉय व्हील्स यहाँ पर दिए गए हैं। पूरी ब्लैक लाइनिंग आती है साइड में और डोर्स के ऊपर भी। यहाँ पर भी सिल्वर फिनिश के अंदर रनिंग बोर्ड है, जो कि साइड से एक मस्कुलर और बल्कियर इसे डिज़ाइन बना देता है। ओवर बी एम्स अगर आप देखेंगे ना तो इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल ओवर बी एम्स आपको इसमें मिलते हैं। एल ई डी टर्न इंडिकेटर्स के साथ में आते हैं। पडल लैम्प का भी फीचर आपको इसके अंदर दिया हुआ है, जिससे Hyundai का लोगो ज़मीन पर गिरता है, जो कि एक मतलब शानदार फीचर है काफ़ी। ऑटोमेटिक फोल्डेबल ये ओवर बी एम्स है, आप इन्हें इलेक्ट्रॉनिकली फोल्ड भी कर सकते हो। बाकी सेफ्टी की अगर हम बात करें एस एक्स मॉडल के अंदर तो आपको काफ़ी सारे सेफ्टी फीचर इसके अंदर ऑफर किए गए हैं, जैसे कि A B S with E B D, electronic stability control, vehicle stability management control, hill assist control, speed sensing door lock, impact sensing auto door unlock, high speed alert system और टोटल आपको दो एयरबैग्स इस वाले मॉडल के अंदर दी गई है। बाकी ये कुछ है और ट्रैक्शन कंट्रोल का भी फीचर आपको इसके अंदर दिया हुआ है एस एक्स मॉडल के अंदर। बाकी ये कुछ अभी बैक का प्रोफाइल आप देख पा रहे हैं। पीछे के जो टायर्स है एस एक्स मॉडल में भी आपको डिस्क ब्रेक्स दिए गए हैं और इसमें 50 लीटर्स का आपको फ्यूल टैंक मिलता है। आप इसे डायरेक्टली बाहर से नहीं खोल सकते, आप इसे अंदर से खोल सकते हो। ऊपर शार्क फिन आपको मिलता है सिल्वर फिनिश के अंदर रूफ रेल से, और पैनारोमिक सनरूफ भी आपको मिलती है सेकेंड टॉप मॉडल के अंदर, एस एक्स मॉडल के अंदर। और पीछे हाई माउंट यहाँ पर आता है, लेकिन स्टॉप लाइट जो आपको मिलता है वो यहाँ पर मिलता है। वाइपर से पीछे क्रेटा की ब्रांडिंग आती है और टेल लैम्प्स का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, काफ़ी ब्रॉड ये आते हैं। इसके टेल लैम्प्स एलईडी डिज़ाइन के अंदर ही आते हैं। नीचे रिफ्लेक्टर से आपको स्किड प्लेट यहाँ पर दी गई है। 190 मिलीमीटर्स का ग्राउंड क्लियरेंस है Hyundai Creta का। रिवर्स कैमरा ये कुछ आप देख पा रहे हैं पीछे। बाकी इसका बूट अभी ओपन करके देखते हैं, आप इसे की से भी खोल सकते हो। 433 लीटर्स का बूट स्पेस आपको यहाँ पर मिलता है क्रेटा के अंदर, और 60-40 सीट्स का भी आपको इसमें फोल्डेबल करने का ऑप्शन मिलता है। 60-40 भी आप फोल्ड कर सकते हो इन सीट्स को, पार्सल चेक को भी आप चाहे तो निकाल सकते हो अगर आपको ज़्यादा स्पेस की नीड है तो। बाकी पीछे अगर आप देखेंगे ना तो यहाँ पर स्पेयर व्हील और टूल किट आपको दी गई है नीचे की तरफ। स्पेस भी आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है, अंदर भी आप यहाँ पर चाहे तो कुछ भी रख सकते हो। यहाँ पर भी आपको स्टोरेज स्पेस मिलती है और लाइट्स के यहाँ पर आपको कंट्रोल्स ये कुछ है दिए गए हैं। बाकी इसे क्लोज करते हैं और चलते हैं अभी साइड की तरफ। साइड से आप एक लुक देख लीजिए क्रेटा का। 4.3 मीटर इसकी ओवरऑल लेंथ है पीछे से लेके सामने की तरफ तक। पीछे भी आपको डिस्क ब्रेक्स इसमें दिए गए हैं। ऊपर सिल्वर रूफ रेल से और क्रोम फिनिश में आपको डोर हैंडल्स यहाँ पर पूरे दिए गए हैं। डोर अभी खोल कर देखते हैं तो ब्लैक और बेज में आपको फिनिश यहाँ पर दी गई है। पावर विंडोज़ के कंट्रोल है, सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल्स है और सन ब्लाइंड्स आपको यहाँ पर मिलती है, जिससे कि सन से आपको काफ़ी अच्छी तरीके से प्रोटेक्शन यहाँ पर मिल जाता है। सीट्स आप देख सकते हैं, फैब्रिक में इसमें सीट्स आती है। टॉप मॉडल में लेदर का ऑप्शन आपको मिलता है, लेकिन ये एस एक्स मॉडल है तो इसमें आपको फैब्रिक में मिलती है। बाकी दोनों दो वे में आप सीट्स को जो है एडजस्ट कर सकते हैं दो स्टेप में। अभी पता नहीं ये क्यों हो नहीं रहा है। कुछ ऐसे दो वेज में आप इसे फोल्ड कर सकते हो स्टेप में। कुशन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, अब अंदर बैठकर देखते हैं। बाकी अंदर अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा स्पेस यहाँ पर आपको दी गई है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल स्पेस है। अंदर की तरफ जो है ना आपको एक रोल केज मिलता है, जिसके ऊपर आपको पैर रखने के लिए भी स्पेस मिलती है, जो कि एक काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल फीचर है। नीचे अगर आप देखेंगे तो पैसेंजर्स के लिए एसी वेंट्स है, यहाँ पर थोड़ी बहुत स्पेस है, यूएसबी का पोर्ट है। और पीछे आप देख सकते हैं कुछ ऐसा व्यू आपको दिखेगा पीछे की इन सीट्स का। ग्रैब हैंडल से यहाँ पर और लाइट्स जो है आपको ये यहाँ पर मिलती है हैंडल के अंदर की तरफ। पीछे सामने का व्यू जो है आपको कुछ ऐसा दिखता है पीछे की तरफ से। और सनरूफ में आपको इसकी ज़रूर खोल के दिखाना चाहूँगा। ये जो इसकी ब्लाइंड आप देख पा रहे हैं ये ऑल द वे पीछे तक जाती है, जिससे कि काफ़ी ज़्यादा यूज आपको सन एरिया यहाँ पर मिल जाता है। ये कुछ है पैनारोमिक सनरूफ का व्यू, जो कि एक अच्छी बात है। मतलब एस एक्स मॉडल के अंदर भी आपको मतलब पैनारोमिक सनरूफ यहाँ पर दी गई है। बाकी अभी चलते हैं फ्रंट सीट पर। कीलेस एंट्री आपको मिलेगी ड्राइवर साइड डोर के ऊपर।
फ्रंट डैशबोर्ड का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, एक तरीके से प्रीमियम लगती है और काफ़ी ज़्यादा फ्यूचरिस्टिक ये एस एफ वी है Hyundai Creta. Driver side door के ऊपर ट्विटर्स के रिलेटेड आपको कंट्रोल्स पॉइंट्स मिलते हैं। यहाँ से आप मिरर को एडजस्ट कर सकते हो, फोल्ड कर सकते हो, फोल्डेबल ओवरवीएम्स के रिलेटेड कंट्रोल से, लॉक एंड लॉक के कंट्रोल से, चारों पाउंडोज के कंट्रोल है। और वन टच आपको ड्राइवर विंडो मिलती है, वन एक ही टच में आप इसे ऊपर या नीचे कर सकते हो। स्पीकर्स से और ग्लास होल्डर्स के लिए आपको जगह यहाँ पर दी गई है। बाकी सीट्स आप देखेंगे तो इसमें आपको फैब्रिक में सीट्स है और मैनुअल एडजस्ट आप इसे कर सकते हो, हाइट भी एडजस्ट कर सकते हो, रिक्लाइन भी कर सकते हो। Electric adjustable seats top model के अंदर आती है और वेंटिलेटेड सीट्स भी टॉप ही मॉडल के अंदर आपको मिलेगी। ये जो कंट्रोल्स आप देख पा रहे हैं ये इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन है, ट्रैक्शन कंट्रोल का बटन है और हेडलैम्प्स की जो लेवल होती है आप यहाँ से ऊपर या नीचे कर सकते हो। एसी के वेंट्स से और अंदर हम अभी बैठ कर देखते हैं और स्टार्ट करके देखते हैं। बाकी डैशबोर्ड आप देख सकते हैं प्रीमियम लगता है, ब्लैक फिनिश है और बेज फिनिश में ये आता है। विजिबिलिटी जो आपको मिलती है ना क्रेटा की वो भी काफ़ी शानदार है। पूरा मतलब बोनेट आपको अंदर की तरफ से विजिबल होता है, बम्पर टू बम्पर गाड़ियों को आप इसमें से देख सकते हैं। और स्टीयरिंग व्हील इसमें लेदर रैप में आता है, डी कट में इसमें स्टीयरिंग व्हील है। आप इसे जो है ऊपर या नीचे कर सकते हो, टेलीस्कोपिकली एडजस्ट नहीं होगा ये। बाकी इस तरफ ये वाइपर्स के रिलेटेड कंट्रोल्स है, इस तरफ ये फ्रंट हेडलैम्प्स के रिलेटेड आपको कंट्रोल्स मिलते हैं। स्टीयरिंग व्हील के ऊपर अगर आप देखेंगे तो वॉइस कमांड के कंट्रोल से, फ़ोन को उठाने के काटने के कंट्रोल से आपको सभी मोड से यहाँ पर दिए गए हैं। इस तरफ ये एम I D को आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो, क्रूज़ कंट्रोल के रिलेटेड सभी आपको कंट्रोल्स यहाँ पर दिए गए हैं। हॉर्न कुछ ऐसी आती है इसमें। बाकी अंदर अगर आप देखेंगे एनालॉग आरपीएम मीटर है, एनालॉग स्पीडोमीटर है। जो इसका टॉप मॉडल है उसमें एक अलग तरीके से स्पीडोमीटर आता है और सेकंड टॉप में कुछ इस प्रकार से आपको मिलता है। बाकी यहाँ से आप इसे जो है कंट्रोल कर सकते हो, जिसके अंदर भी काफ़ी सारे फीचर आपको शो करेगा, जैसे कि फ्यूल इकोनॉमी आपको ये अभी यहाँ पर शो कर रहा है, कंपस आपको ये दिखाएगा, एवरेज फ्यूल कंजम्पशन के बारे में सभी जानकारी आपको देगा, कितना फ्यूल बचा है, इतने फ्यूल में कितने किलोमीटर तक कार चल सकती है, डिस्टेंस वगैरह सब कुछ आपको शो करेगा। और डिजिटल स्पीड भी आपको ये दिखाता है। इस तरफ ये टेम्परेचर आपको शो करता है, इस तरफ ये फ्यूल लेवल आपको दिखाएगा। एसी वेंट्स काफ़ी यूनिक डिज़ाइन के अंदर आते हैं और आपको इसमें ना 10 इंच का टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम दिया हुआ है। Android Auto, Apple CarPlay support करता है, ब्लूटूथ भी आपको कनेक्टिविटी इसके अंदर मिलती है, ब्लू लिंक का भी सपोर्ट आपको इसमें मिलेगा। और इसमें जो है ना 4 स्पीकर्स आते हैं और 2 ट्विटर्स आते हैं। बाकी टॉप मॉडल के अंदर आपको बोस का सिस्टम मिलता है जिसमें 8 स्पीकर्स आते हैं, लेकिन इसमें आपको 6 स्पीकर्स का मिलता है, 4 स्पीकर्स और 2 ट्विटर्स जो कि सामने यहाँ पर आते हैं डोर्स के ऊपर। ये कुछ है इसमें 10 इंच का ये टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम है और काफ़ी स्मूथली ये वर्क करता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं।
ये पूरा आपको इनबिल्ड यहाँ पर नेविगेशन दिया हुआ है, कंपास शो करेगा और ये कुछ है सेटिंग्स के अंदर, साउंड्स के रिलेटेड सेटिंग्स है, जिससे आप पोजीशन, वॉल्यूम लेवल, इक्वलाइजर्स वगैरह को यहाँ से जो है कंट्रोल कर सकते हो। डिस्प्ले के रिलेटेड सेटिंग्स आपको मिलती है, ब्राइटनेस को आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हो, सभी सेटिंग्स को रीसेट वगैरह कर सकते हो। वॉल्यूम के रिलेटेड सभी नॉब्स आपको यहाँ पर दिए गए हैं। डिस्प्ले को भी आप यहाँ से ऑफ कर सकते हो अगर आपको नाइट ड्राइविंग में गाड़ी चलानी हो तो। एसी के रिलेटेड सभी कंट्रोल से मतलब ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल आपको एसी यहाँ पर दी गई है। ट्वेल्व चार्जिंग पोर्ट है, यूएसबी पोर्ट है और यूएसबी चार्जिंग पोर्ट भी आपको मिलता है। और वायरलेस फ़ोन को भी आप यहाँ पर चार्ज सक, चार्ज कर सकते हो। यहाँ पर आपको पैड मिलता है वायरलेस चार्जिंग के लिए। सिक्स स्पीड मैनुअल ये ट्रांसमिशन है, ऑटोमेटिक का भी ऑप्शन आपको जो है इसके अंदर मिलता है। अगर आप क्रेटा एस एक्स में ऑटोमेटिक लेते हैं तो कुछ एक्स्ट्रा फीचर है जो आपको इसके अंदर मिलेंगे। जैसे कि अगर आप ऑटोमेटिक लेते हैं क्रेटा एस एक्स का तो इसमें आपको electronic parking brake, air purifier, driving mode, traction control और पैडल शिफ्टर, ये कुछ पाँच छः फीचर्स है जो एक्स्ट्रा आपको ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन लेने के ऊपर मिलेंगे। यहाँ पर पीछे का व्यू आप देख सकते हैं, हैंड ब्रेक नीचे कर लेते हैं और इस बटन के ज़रिए आप पीछे का व्यू जो है कुछ इस प्रकार से देख सकते हो डायरेक्टली। यहाँ से ब्राइटनेस को आप यहाँ से कम या ज़्यादा कर सकते हो। ये कुछ फीचर्स है जो आपको इसके अंदर मिलेंगे। यहाँ पर आपको ग्लास होल्डर्स के लिए जगह मिलती है और हैंड रेस्ट आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर भी थोड़ी बहुत स्पेस आपको मिलेगी। ग्लो बॉक्स के अंदर भी थोड़ी बहुत स्पेस है और कूलिंग का भी सिस्टम आपको इसके अंदर दिया हुआ है। ऊपर ग्लास होल्डर्स के लिए जगह है, लाइट्स के रिलेटेड सभी आपको कंट्रोल्स मिलते हैं और सनरूफ को आप जो है यहाँ से खोल सकते हो, जो कि मैंने आपको अभी खोल के दिखाई दी। ग्रैब हैंडल से यहाँ पर ड्राइवर साइड वैनिटी है जिसके अंदर आपको मिरर मिलता है और कुछ इतना ही ये एक्सटेंड हो पाता है, इस इतनी जगह ये छोड़ देगा। बाकी यही कुछ सब है दोस्तों क्रेटा एस एक्स मॉडल के बारे में। कैसे लगी आपको क्रेटा एस एक्स मॉडल ये आप हमें नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं। और गाड़ी की आप अगर ऑन रोड प्राइसिंग जानना चाहते हैं तो मुझे Instagram के ऊपर मैसेज आप कर सकते हो। क्रेटा की या फिर किसी भी गाड़ी की अगर जानना चाहते हैं या फिर कोई भी क्वेश्चन करना चाहते हैं तो Instagram के ऊपर आप मुझे मैसेज कीजिए। मेरा जो Instagram का लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। बाकी यही सब कुछ है दोस्तों Hyundai Creta SX के बारे में। अगर आप क्रेटा का मतलब कोई भी वेरिएंट का रिव्यू देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन के अंदर आ, मैंने जितने भी मॉडल्स के रिव्यूज़ बनाए हैं उसका लिंक आपको ऊपर आई बटन के अंदर मिल जाएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। Thank you.